नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas Gk Gs में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आज है आपका 26 अक्टूबर और 26 अक्टूबर को आपका SSC MTS का कोई भी एग्जाम नहीं है। तो आज के इस वीडियो में हम उन सभी प्रश्नों को देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ में जो प्रश्न आपके एनालिसिस के दौरान छूट गए थे उन सभी प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, उस प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं, उस प्रश्न से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट्स को देखने वाले हैं। तो जिनका भी एग्जाम है वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। जो लोग भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको PDF इसका प्रोवाइड कराया जा चुका है, तो टेलीग्राम पर ज्वाइन होकर उस PDF को आप लोग प्राप्त कर सकते हैं और रिवीजन भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न हुआ है कि भारत की राष्ट्रीय आय को सबसे पहले किसके द्वारा मापा गया था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है आपका दादा भाई नौरोजी होने वाला है। दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही जो है राष्ट्रीय आय का जो गणना है पहली बार भारत में किया गया था। दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन भी कहा जाता है। ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। और उन्होंने सबसे पहले कृषि उत्पादन के मूल्य का आकलन करके और फिर गैर कृषि उत्पादन के रूप में एक निश्चित प्रतिशत जोड़कर राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। ठीक है, नेक्स्ट जो प्रश्न है वो पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों के खिलाफ खासी विद्रोह सॉरी खासी आदिवासी आंदोलन का नेतृत्व किया था। तो राइट आंसर आपका तीरथ सिंह होने वाला है। इसके अलावा कुछ और आदिवासी विद्रोह को देखें तो चुआर विद्रोह जो कि 1766 से बहत्तर के बीच हुआ, इसके नेता थे राजा जगन्नाथ। भील विद्रोह की बात करेंगे तो 1817 में सेवाराम के नेतृत्व में, अहोम विद्रोह जो कि 1828 से 33 के बीच गोधार कुंवर के नेतृत्व में, और खासी विद्रोह की बात करेंगे तो 1829 से लेकर 32 तीरथ सिंह के नेतृत्व में है जो कि किया गया था। वीडियो में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं टेक्स्ट बुक पर चल रहे KAMYABI EXPRESS SALE के बारे में। अगर इस सेल के दौरान आप इनका ईयरली का text book pass pro purchase करते हैं तो आपको यह मात्र 608 रुपये में जो है मिलने वाला है। साथ में कूपन कोड अगर आप APG use करते हैं तो आपको यहाँ पर 13% का एक्स्ट्रा ऑफ भी देखने को मिलेगा। जिन लोगों को टेक्स्ट बुक के विषय में नहीं मालूम है उनको बता दें, टेक्स्ट बुक जो है आपके भारतवर्ष में जितने भी एग्जाम कंडक्ट होते हैं लगभग 800 प्लस एग्जामों का 80,000 प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ आपको 17,000 प्लस PYPs भी प्रोवाइड कराता है। 800 प्लस एग्जामों में आपका SSC का एग्जाम, बैंकिंग का एग्जाम, डिफेंस का एग्जाम, इसके अलावा आपके स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम होता है, यानी कि जो एग्जाम की तैयारी आप करना चाहते हैं उन सभी उन सारे एग्जामों का जो मॉक टेस्ट और PYPs है आपको यहाँ पर एक्सेस मिल जाता है मात्र एक ही पास में, जिसे आप 608 में परचेज करते हैं एक साल के लिए। ठीक है, तो इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, तो आप लोग एक बार चेकआउट जरूर कर सकते हैं। और याद रहे कूपन कोड आपको APG use करना है। ठीक है, नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया फ्रेंड्स, वो पूछा गया कि द्रविड़ शैली किस क्षेत्र की एक वास्तुकला शैली है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है आपका दक्षिण भारत होने वाला है। द्रविड़ शैली की बात करते हैं तो दक्षिण भारत से जुड़ी एक वास्तुकला शैली है और यह हिंदू मंदिरों की वास्तुकला तीन की तीन शैलियों में से एक है। ठीक है, द्रविड़ शैली के मंदिर दक्षिण भारत के तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों में पाया जाता है। अगला है द्रविड़ शैली के मंदिरों की कुछ प्रमुख विशेषता या खासियत की बात करें तो इन मंदिरों में बड़े प्रवेश द्वार होते हैं जिन्हें गोपुरम कहा जाता है। इन मंदिरों के गर्भगृह वर्गाकार या अष्टकोणीय होता है। इन मंदिरों का जो शिखर है पिरामिड के आकार का होता है। इन मंदिरों में विशाल संकेंद्रित प्रांगण होता है और इन मंदिरों में स्तंभ और प्लास्टर का काफ़ी इस्तेमाल हुआ होता है। और अगर कोई मंदिर श्री को समर्पित है तो उसके लिए अलग से नंदी मंडप होता है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अगला है कि श्रृंखलित होने वाले का, होने का गुण यानी कि कैटेनेशन क्या है। ठीक है, तो समान परमाणु के आपस में जुड़कर एक लंबी विवृत श्रृंखला अथवा समृद्ध श्रृंखला बनाने प्रवृत्ति को ही हम लोग श्रृंखलित होने का गुण यानी कि कैटेनेशन कहते हैं। अगला है कि नागपुरी झूमर नृत्य से कौन संबंधित है, तो इसका राइट आंसर आपका मुकुंद नायक होगा। मुकुंद नायक जो कि रांची झारखंड की एक भारतीय कलाकार हैं और वो एक लोक गायक हैं, गीतकार हैं और नर्तक हैं। और नायक नागपुरी लोक नृत्य झूमीर का प्रतिपादक हैं और पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2007 में और संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित 2019 में किया गया था। ठीक है, अगला है कि भारत में कृषि आधारित उद्योगों में सूती वस्त्र के बाद दूसरा सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है, तो राइट आंसर आपका चीनी उद्योग होने वाला है। कृषि आधारित उद्योगों में कपड़ा, चीनी, कागज और वनस्पति तेल से संबंधित उद्योग शामिल है। यह उद्योग अपने कच्चे माल के रूप में कृषि उत्पादों का उपयोग करता है। कपड़ा उद्योग संगठित क्षेत्र का सबसे बड़ा उद्योग है। इसमें सूती वस्त्र, ऊनी वस्त्र, रेशमी वस्त्र, संश्लेषित फाइबर और जूट कपड़ा आदि उद्योग शामिल है। वस्त्र उद्योग क्षेत्र का एक प्रमुख घटक रहे हैं और यह औद्योगिक उत्पादन का लगभग पांचवा हिस्सा और निर्यात आय का एक तिहाई हिस्सा है। अगला है कि मुद्रा राक्षस किसने लिखा, तो राइट आंसर आपका विशाखदत्त होगा। मुद्रा राक्षस की बात करेंगे तो विशाखदत्त के द्वारा संस्कृत में एक ऐतिहासिक नाटक है जो भारत में राजा चंद्रगुप्त मौर्य की सत्ता में चढ़ाई के बारे में बताता है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि in the context of Bhim UPI what does M stand for in Bhim, तो इसका राइट आंसर आपका मनी होने वाला है। भीम यूपीआई की बात करते हैं, in context of online transaction Bhim refers to Bharat interface for money, तो इसका फुल फॉर्म यहाँ पे याद रखिएगा। It was launched on 13 December 2016 by PM Narendra Modi. It has been designed by the National Payment Corporation of India NPCI and named after Dr. Bhimrao Ambedkar. And using this app, transaction can be made through the Unified Payment Interface and UPI, or it's named after B.R. Ambedkar, and the app is built over the immediate payment service IMPS infrastructure and allow to sorry allow the user to instantly transfer money between bank account of any two parties. Currently, the app has been transaction limit of 10,000 for a single transaction and daily limit of 20,000. This app also enforces a limit of 20 transaction per account तो हमारा जो नेक्स्ट जो प्रश्न है वो पूछा गया कि कब्ज किसकी कमी के कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर है डाइटरी फाइबर, इसका राइट आंसर होगा। कब्ज अक्सर आहार में आहारीय फाइबर की कमी के कारण होता है। ठीक है, तो आपको ऑप्शन में डाइटरी फाइबर दिया गया था। अगला है कि आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 कहाँ पर आयोजित हुआ था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर इंग्लैंड और वेल्स, इसका राइट आंसर होगा। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 जो है इंग्लैंड और वेल्स ने मिलकर आयोजित किया था। यह टूर्नामेंट 30 मई से 14 जुलाई 2019 के बीच खेला गया था। इस टूर्नामेंट में 10 टीमों ने हिस्सा लिया था। पहला जो मैच है आपका इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच हुआ था। फाइनल की बात करेंगे तो लंदन के लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड में खेला गया था। फाइनल मैच में इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराकर अपना एक दिवसीय विश्व कप जीता था और टूर्नामेंट में भारत जो है आपका सेमीफाइनल भी आ गया था। अगला है सुमित नागल जो है किस राज्य से संबंधित है? सुमित नागल की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर आपका हरियाणा होगा। टेनिस खिलाड़ी है सुमित नागल जो हरियाणा के झज्जर जिले से संबंधित है। इनका जन्म 16 अगस्त 1997 को हरियाणा के झज्जर में है जो कि हुआ था। ठीक है, तो इस बात को भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि पंच पटमाली जो आपका डिपो है वो आपका किस राज्य में पड़ता है? तो इसका राइट आंसर आपका उड़ीसा होगा। नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन है कि उड़ीसा के कोरापुट जिले में पंच पटमाली डिपो निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर आपका बॉक्साइट होगा। उड़ीसा जो है सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य भी है। राज्यों में सबसे महत्वपूर्ण बॉक्साइट डिपो कोरापुट जिले में पंच पटमाली डिपो है। एल्युमिनियम सिलिकेट से भरपूर चट्टानों के अपघटन से बॉक्साइट जमा होता है और भारत के बॉक्साइट के भंडार के रूप में अमरकंटक पठार, मैकाल पहाड़ियों और बिलासपुर कटनी के पठारी क्षेत्र में भी पाया जाता है। राज्यों के द्वारा अकेले उड़ीसा में बॉक्साइट देश के संसाधन का इक्यावन परसेंट हिस्सा है। इसके बाद आंध्र प्रदेश सोलह परसेंट, गुजरात नौ परसेंट, झारखंड छः परसेंट, इसके अलावा महाराष्ट्र पाँच परसेंट, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ चार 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 परसेंट प्रत्येक का स्थान है। प्रमुख बॉक्साइट संसाधन उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में पूर्वी तट बॉक्साइट जमा में केंद्रित है। अगला है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत डीपीएसपी का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? तो इसका राइट आंसर आपका आयरलैंड होगा। ठीक है, डीपीएसपी का जो विचार है आयरलैंड के संविधान से लिया गया था। भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक का जो अनुच्छेद है डीपीएसपी से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा डीपीएसपी का जो मकसद है एक जन कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। अगला है कि राष्ट्रपति की योग्यता कौन से अनुच्छेद में है? तो इसका राइट आंसर आपका अनुच्छेद अंठावन होगा। अनुच्छेद अंठावन यानी आर्टिकल 58 राष्ट्रपति के रूप में चुनाव के लिए आवश्यक योग्यताओं से संबंधित है। क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए? तो पहला, भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी जो आयु है पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, वो लोकसभा अर्थात लोकसभा के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए योग्य होना चाहिए, उसे संघ या किसी राज्य सरकार या किसी स्थानीय या सार्वजनिक प्राधिकरण के अधीन लाभ का कोई पद धारण नहीं करना चाहिए। अगला है कि गणेश राजगोपालन और कुमार कुमारेश कुमारेश राजगोपालन किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर आपका वायलिन होगा। ये दोनों जो हैं शास्त्रीय संगीत की कर्नाटक शैली में वायलिन वादकों में से एक भारतीय जोड़ी हैं। उन्हें कर्नाटक वाद्य
संगीत के लिए 2018 में संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला है लोसुंग त्यौहार जो है कहाँ लोकप्रिय है? तो इसका राइट आंसर आपका सिक्किम होगा। लोसुंग या लोसुंग सिक्किम राज्य का लोकप्रिय त्यौहार है जो मुख्यतः बौद्ध धर्म वाले व्यक्तियों के द्वारा मनाया जाता है। सिक्किम राज्य में मुख्य रूप से भोटिया, लेप्चा और नेपाली समुदाय के लोग के द्वारा यह त्यौहार है जो कि मनाया जाता है। आपसे एग्जाम में प्रश्न बना था कि लोसुंग जो त्यौहार है किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर की बात करेंगे तो इसका भी राइट आंसर क्या था, तो इसका राइट आंसर था आपका शायद भोटिया, ठीक है, भोटिया ही आपका राइट आंसर दिया हुआ था आपके ऑप्शन में, ठीक है, तो भोटिया आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, भोटिया था। नेक्स्ट आपका है कि बंगाल का विभाजन कब हुआ, तो बंगाल की विभाजन की बात करेंगे तो बंगाल का विभाजन आपका होता है नाइनटीन नाइन्टी फाइव में, यानी 1905 में, तो इसका राइट आंसर आपका 1905 होगा, ठीक है। उस समय का जो तत्कालिक तत्कालीन जो वाइसराय था लॉर्ड कर्जन के द्वारा इसकी घोषणा किया गया था उन्नीस जुलाई उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को, लागू किया गया था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को, ठीक है। उन्नीस सौ ग्यारह में लॉर्ड हार्डिंग ने इसे वापस ले लिया था। इसका कारण क्या बताया गया था, प्रशासन था, ठीक है, प्रशासन को आसान बनाना था, इसका कारण बताया गया था, लेकिन असली वजह थी बंगाल में बढ़ते राष्ट्रवाद को कमजोर करना और एकता को तोड़ना। अगला है टाइफाइड जांच के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, तो इसका राइट आंसर आपका विडाल टेस्ट होगा। यह टेस्ट रक्त में साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के खिलाफ बनने वाली एंटीबॉडी का पता लगाता है। इस टेस्ट में रक्त को स्लाइड पर मौजूद साल्मोनेला एंटीजन के साथ मिलाया जाता है। अगर रक्त में एंटीबॉडी होती है तो रक्त और एंटीजन के बीच क्लिपिंग होती है, ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर था। अगला है who wrote the Catcher and the Rye, जो उपन्यास है किसके द्वारा लिखा गया है, तो राइट आंसर आपका जेडी सेलिंगर इसका राइट आंसर होगा। The Catcher in the Rye अमेरिकी लेखक जेडी सेलिंगर का एक उपन्यास है जो उन्नीस सौ इक्यावन में उपन्यासित होने से पहले आंशिक रूप से उन्नीस सौ पैंतालीस छियालीस में धारावाहिक रूप में प्रकाशित हुआ था। मूल रूप से वयस्कों के लिए इसे अक्सर किशोरों द्वारा गुस्से और अलगाव के विषयों के लिए पढ़ा जाता है और समाज में सतीपन की आलोचना के रूप में इसे देखा जाता है। अगला है electric current is measured by, ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका एमीटर होगा। An ammeter is instrument for measuring either direct or alternating electric current is ampere and ammeter can measure a wide range of current values because at high values only a small portion of the current is directed through the meter mechanism. इसके अलावा यहाँ पर कुछ इंस्ट्रूमेंट और उसके मेजर क्या होता है वो दिया गया है। जैसे पहला है एनीमोमीटर, इससे आप force and velocity of wind and direction का पता लगा सकते हैं। बैरोमीटर से हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर का पता लगाते हैं। इलेक्ट्रोकार्डिक कार्डियोग्राम से हम लोग यानी ईसीजी से trace the movement of heart recorded है रिकॉर्डेड ऑन कार्डियोग्राफ्स का पता लगाते हैं। ईजी से हम लोग क्या करते हैं, measure and record the electric activity of the brain. Fathometer से depth of the ocean. Hydrometer की बात करेंगे तो relative density of liquids. Hygrometer से लेवल ऑफ ह्यूमिडिटी। माइक्रोमीटर से डिस्टेंस एंड एंगल्स का पता लगाते हैं। पेरिस्कोप से to view object above sea level का पता लगाते हैं। पायरोमीटर से वेरी हाई टेम्परेचर का पता लगाते हैं। रडार की बात करेंगे तो detect the direction on a range on approaching aeroplane by means radio waves का पता लगाते हैं। सोनार से हम लोग डिटेक्ट ऑब्जेक्ट अंडर वाटर यानी कि अंडर वाटर में जो ऑब्जेक्ट है उसका पता लगाते हैं।
इसके अलावा स्फाइग्नोमीटर से हम लोग ब्लड प्रेशर का, थर्मोस्टेट की बात करेंगे तो regulates temperature at the particular point का पता लगाते हैं। वेंचुरी मीटर से हम लोग rate of flow of liquid का पता, वर्नियर से हम लोग small and sub division of the scale का पता लगाते हैं। वोल्ट मीटर की बात करेंगे तो an electric potential difference between the two points का पता लगाते हैं। वाट मीटर से बात करेंगे तो power of an electric circuit का पता हम लोग है जो कि लगाते हैं, ठीक है। तो ये पूछा गया। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया वो पूछा गया आपका, ये आपका सेकंड शिफ्ट का है, हम लोग अभी थर्ड शिफ्ट का देख रहे थे, तो सेकंड शिफ्ट की बात करेंगे तो भारत के संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा किस देश के संविधान से गृहीत की गई है? तो इसका राइट आंसर ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। भारत में समवर्ती सूची की अवधारणा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। तीन सूची पर संविधान की, तीन सूचियों पर संविधान की सातवीं अनुसूची में चर्चा किया गया है। तीन सूची कौन कौन सा है अगर आपको नहीं मालूम है तो बता दें। एक है आपका राज्य सूची, दूसरा है आपका केंद्र सूची और तीसरा है आपका समवर्ती सूची, ठीक है। तो यही समवर्ती सूची की अवधारणा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, तो आप लोग इसे भी याद रखिएगा। अगला है संघ के मंत्रिपरिषद में कितने मंत्रियों को शामिल किया जा सकता है, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो ये आपका लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट। इसके लिए आपका नाइन्टी वनवा संविधान संशोधन अधिनियम दो तीन हुआ था। इसमें मंत्री मंत्रिपरिषद के कार्य को सीमित करने, दल बदलुओं को सार्वजनिक पदों पर रोकने से रोकने और दल दल बदल विरोधी कानून को मजबूत करने के लिए प्रावधान किया गया था। क्या क्या किया गया था? पहला, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए और किसी राज्य में मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या या उस राज्य की विधानसभा की कुल संख्या के पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, लेकिन किसी राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की संख्या बारह से भी कम नहीं होना चाहिए। इसके अलावा संविधान का अनुच्छेद चौहत्तर जो है मंत्रिपरिषद की स्थिति से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद पचहत्तर मंत्रियों की नियुक्ति, कार्यकाल, जिम्मेदारी, योग्यता, शपथ और वेतन और भत्ते से संबंधित है। इसके अलावा सीओ में मंत्रियों की तीन श्रेणियां होती हैं, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री होता है, ठीक है। इसके अलावा इन सभी मंत्रियों में सबसे ऊपर प्रधानमंत्री होता है। अगला है कि इस अनुच्छेद के तहत यह प्रावधान है कि एक राज्यपाल को एक से अधिक राज्यों के लिए नियुक्त किया जा सकता है। तो राइट आंसर आपका अनुच्छेद एक सौ तिरपन होगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ तिरपन ये प्रावधान करता है कि एक राज्यपाल को एक से अधिक राज्यों के लिए नियुक्त किया जा सकता है, ठीक है। अगला है भूदान आंदोलन के बारे में कि किसके द्वारा शुरू किया गया था, तो राइट आंसर आपका विनोबा भावे होगा। विनोबा भावे का पूरा नाम विनायक नरहरि विनोबा भावे था, जो कि भारतीय हिंसा और मानवाधिकारों के पैरो पैरोकार थे। ग्यारह सितंबर अठारह सौ पचासी पंचानवे को विनोबा भावे का जन्म गगोरे गांव रायगढ़ महाराष्ट्र में हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे में भावे ने पंचमली तेलंगाना में भूदान भूदान आंदोलन शुरू किया था। आंदोलन को भूमि मालिकों को भूमि भूमिहीनों को भूमि उपहार में देने के लिए देखा गया और यह आंदोलन तेरह वर्षों तक चला, जिस दौरान भावे ने पूरे भारत का भ्रमण भी किया। अगला है पश्चिम बंगाल ने अब तक कितनी बार संतोष ट्रॉफी जीती है, तो इसका राइट आंसर बत्तीस बार, यानी बत्तीसवीं बार है, जो कि इस बार गोवा को हराकर पश्चिम बंगाल के द्वारा जीता गया था, जो कि अपने आप में एक आपका रिकॉर्ड है। इसके अलावा संतोष ट्रॉफी जो है भारत में पुरुषों का एक प्रतिष्ठित अंतर्राज्यीय राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता है। अगला है कि उन्नीस सौ इसके अलावा जो है संतोष ट्रॉफी जो है उन्नीस सौ इकतालीस में शुरू किया गया था, ठीक है। भारतीय फुटबॉल संघ आईएफए के द्वारा किया गया था, जो भारत में इस खेल के लिए पूर्व शासी निकाय था और इसकी स्थापना देश में राज्य स्तरीय फुटबॉल चैंपियनशिप की आवश्यकता को पूरा करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा Durand cup, Rovers cup, IFA shield.
कप आपका अन्य फुटबॉल की ट्रॉफियाँ हैं राष्ट्रव्यापी, ठीक है। और इसके अलावा पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ इकतालीस बयालीस के फाइनल में दिल्ली को पाँच एक से हराकर संतोष ट्रॉफी का पहला संस्करण जीता। वो बत्तीसवां खिताब जीतने के बाद टूर्नामेंट में इतिहास की सबसे सफल टीम है। पंजाब आठ खिताबों के साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि केरल सात ट्रॉफी के साथ तीसरे स्थान पर है, ठीक है। अगला है नीलकंठ महा महादेव जो मंदिर है कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर अलवर होगा। अलवर जिला जो कि राजस्थान में पड़ता है, भारत में राजगढ़ तहसील में नीलकंठ मंदिर एक हिंदू मंदिर है। इसके अलावा ये मंदिर आपका भगवान शिव को समर्पित है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान के पास अलग पहाड़ी में स्थित है। छह से नौवीं शताब्दी ईस्वी के बीच में इसे बनाया गया था। यह एक स्थान प्रतिहार सामंत महाधिराज मथान देव के द्वारा बनाया गया था, तो इसको भी याद रखिएगा। अगला है मालगुडी देश नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर आपका आर के नारायण होगा। आर के नारायण मालगुडी देश नामक पुस्तक के लेखक है जो उन्नीस सौ इकतालीस में प्रकाशित हुआ था। पुस्तक में मालगुडी नामक एक काल्पनिक शहर में स्थापित बत्तीस कहानियाँ हैं। इसे एक टेलीविजन श्रृंखला के रूप में रूपांतरित किया गया था जिसे दूरदर्शन नेटवर्क पर प्रसारित किया गया था। मालगुडी डेज को पेंगुइन क्लासिकल के द्वारा उन्नीस सौ बिरासी में भारत के बाहर भी प्रकाशित किया गया था। अगला है कि नींबू और संतरे में कौन सा कार्बनिक अम्ल पाया जाता है? तो राइट आंसर आपका साइट्रिक अम्ल होगा। इसके अलावा अम्ल मूल रूप से कार्बनिक और अकार्बनिक अम्लों में वर्गीकृत है जो कि किया जाता है। कार्बनिक अम्ल की बात करेंगे वे सभी खट्टे चीज़ें जिनका उपयोग हम दैनिक जीवन में करते हैं वे कार्बनिक अम्ल होते हैं, जैसे नींबू, सेब, सिरका आदि। इसके अलावा अकार्बनिक अम्ल की बात करते हैं तो प्रयोगशालाओं में उपयोग किया जाने वाला अम्ल जो मूल रूप से बहुत मजबूत अम्ल होता है और प्रकृति में अकार्बनिक होते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी एच सी एल, सल्फ्यूरिक अम्ल यानी एच टू एस ओ फोर। इसके अलावा कुछ प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाले अम्ल की बात करेंगे तो टार्टरिक अम्ल अंगूर और इमली में पाया जाता है, लैक्टिक अम्ल दही में, फार्मिक अम्ल मधुमक्खियों और लाल चींटियों के डंक में, अमाशयिक रस यानी एच की बात करेंगे मानव के पेट में, ऑक्जेलिक अम्ल आपका टमाटर में, साइट्रिक अम्ल या एस्कॉर्बिक अम्ल नारंगी, नींबू या आंवला में, सिरका अम्ल आपका सिरका में ही पाया जाता है। अगला है कि भारत के किस गवर्नर जनरल ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अपराध घोषित किया? तो इसका राइट आंसर आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक होगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा ही अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को अपराध घोषित कर दिया गया था। राजा राम मोहन राय जी के प्रयासों से लॉर्ड विलियम बेंटिक की बात करेंगे तो अठारह सौ चौंतीस अट्ठाईस से लेकर पैंतीस चौंतीस तक जो है यह भारत के गवर्नर जनरल रहते हैं। भारत में आधुनिक पश्चिमी शिक्षा के शिक्षा के पिता के रूप पिता के रूप में इन्हें जाना जाता है। ठगी प्रथा का अंत अठारह सौ तीस में इन्हीं के द्वारा कर्नल स्लेमन के द्वारा किया जाता है। मैसूर के राजा को अपदस्थ करके उनके प्रदेश पर कब्जा कर लेते हैं। भारत का पहले गवर्नर जनरल था। अठारह सौ पैंतीस में कलकत्ता में पहला मेडिकल कॉलेज इन्हीं के शासनकाल में खोला गया। रंजीत सिंह के साथ मैत्री संधि अठारह सौ इकतीस में किया गया था, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। अगला है उन्नीस सौ बिरानवे तिरानवे में किस संस्था ने स्वयं सहायता समूह बैंकिंग लिंकेज कार्यक्रम शुरू किया? तो राइट आंसर नाबार्ड होगा। नाबार्ड की बात करेंगे तो इसका फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। भारत में एक विकास वित्तीय संस्था है जिसे उन्नीस सौ बिरासी में स्थापित किया गया। इसकी स्थापना देश में ग्रामीण विकास और कृषि को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं सहायता समूह यानी एच एस एच जी को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए बिरानवे तिरानवे में नाबार्ड के द्वारा स्वयं सहायता समूह बैंक लिंकेज कार्यक्रम के द्वारा शुरू किया गया था। भारतीय स्टेट बैंक यानी एस बी आई ने वित्तीय रूप से वंचित लोगों को माइक्रो क्रेडिट देकर स्वयं सहायता समूह कार्यक्रम की शुरुआत की थी। इसके बाद राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड ने साल दो हज़ार चार में स्वयं सहायता समूह गठन बैंक लीकेज परियोजना है जो कि शुरू किया। अगला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का पहला संस्करण किस वर्ष हुआ था? तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? तो 2007 होगा। भारत ने पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 में ही जीता, जिस समय आपका शुरू हुआ था। ये टी ट्वेंटी का पहला संस्करण था, दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। भारत ने पाकिस्तान को हराकर यह टूर्नामेंट अपने नाम किया था। इसके अलावा पहला ओडीआई विश्व कप की बात करेंगे तो ये आपका उन्नीस सौ पचहत्तर में लंदन में खेला गया था, विजेता इंग्लैंड ही बना था। अगला है एलोरा का कैलाश मंदिर किसने बनवाया? तो राइट आंसर आपका कृष्णा प्रथम होगा। कैलाशनाथ मंदिर, जिसे कैलाश मंदिर भी कहा जाता है, महाराष्ट्र के एलोरा में स्थित एक प्रसिद्ध मंदिर है। इसका निर्माण का श्रेय आमतौर पर आठवीं शताब्दी के राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम को दिया जाता है। यह द्रविड़ स्थापत्य शैली में एक हिंदू मंदिर है। यह भगवान शिव को समर्पित है और अपने ऐतिहासिक महत्व के लिए जाना जाता है। अगला है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार को वर्ष में पेश किया गया, तो राइट आंसर 2006 होगा। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 2006 में हुआ था। यह पुरस्कार संगीत नाटक एकेडमी के द्वारा उन कलाकारों को दिया जाता है जिन्होंने 40 वर्ष से कम आयु के रंगमंच, संगीत और नृत्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। इसके अलावा संगीत नाटक एकेडमी के अध्यक्ष विजेता को पच्चीस हजार रुपये की पुरस्कार राशि देते हैं। भारत में अन्य उल्लेखनीय पुरस्कार की बात करते हैं तो परमवीर चक्र सर्वोच्च युद्ध वीरता पुरस्कार है, अशोक चक्र सर्वोच्च शांतिकाल वीरता पुरस्कार है, भारत रत्न सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, पद्म विभूषण दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, पद्म भूषण तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, पद्मश्री चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की बात करेंगे तो फिल्मों में उत्कृष्ट योगदान के लिए, अर्जुन पुरस्कार खेलों में उत्कृष्ट योगदान के लिए, द्रोणाचार्य पुरस्कार उत्कृष्ट खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है, ध्यानचंद पुरस्कार खेल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए दिया जाता है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में, व्यास सम्मान साहित्यिक कार्य के क्षेत्र में, सरस्वती सम्मान भी साहित्यिक कार्य के क्षेत्र में, ज्ञानपीठ पुरस्कार भी साहित्यिक साहित्यिक में उत्कृष्ट योगदान के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला है भारत विविधता का देश है, इनमें से कौन सा कारक नहीं है? तो राइट आंसर देशांतर यानी कि लॉन्गिट्यूड इसका राइट आंसर होगा। भारत की विविधता को परिभाषित करने के करने वाले प्रमुख कारक में अक्षांश यानी लेटीट्यूड, देशांतर यानी लॉन्गिट्यूड और आपका जलवायु आपका क्लाइमेट, वनस्पति यानी कि वेजिटेशन होता है। इनमें से देशांतर जो है भारत की विविधता का प्रमुख कारण नहीं है। देशांतर का उपयोग मुख्यतः स्थानों की पूर्व पश्चिम स्थिति को मापने के लिए किया जाता है। यह विविधता का सीधा संकेतक नहीं है। अगला है ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी जी एच आई दो तेईस की लिस्ट में श्रीलंका का स्थान कितना था? तो राइट आंसर आपका साठ होगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो तीस की तेईस की लिस्ट में दुनिया भर के एक सौ पच्चीस देशों में भारत को एक सौ ग्यारहवां स्थान मिला था। और इस बार की जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार भारत की पड़ोसी देशों की स्थिति बेहतर है। इस लिस्ट में पाकिस्तान की रैंकिंग एक सौ दो, बांग्लादेश का इक्यावन, नेपाल का सिक्सटी नाइन और श्रीलंका का साठ था। अगला है which scheme for skill development and remove unemployment, तो राइट आंसर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना होगा। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की बात करेंगे तो इसे प्रधानमंत्री यूथ ट्रेनिंग प्रोग्राम के नाम से भी जाना जाता है। जुलाई 2015 में इसे शुरू किया गया था। इस योजना के तहत 2020 तक एक करोड़ युवाओं को प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग देने की योजना बनाई गई थी। इस योजना का उद्देश्य लोगों को रोजगार मुहैया कराना था जो कम पढ़े लिखे हैं और बीच में स्कूल छोड़ देते हैं। ठीक है, ये पूछा गया।
अगला है भद्रवी पूनम मेला जो है किस राज्य में लगता है? तो राइट आंसर आपका गुजरात होगा। गुजरात में अंबाजी गांव में मंदिर परिसर में ये मेला लगाता है। आमतौर पर यह अगस्त सितंबर के महीने मनाया जाता है। इस दौरान बड़ी संख्या में तीर्थयात्री जो है गाँव आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका फ्लेम सेल से संबंधित पूछा गया था, ठीक है। तो फ्लेम सेल की बात करेंगे तो एक विशेष कोशिका है जो सरल अकशेरुकी जीवों के शरीर को अपशिष्ट को निकालती है, ठीक है। तो ये पूछा गया। ज्वाला सेल के नाम से भी जाना जाता है। तो ज्वाला सेल सरल विशिष्ट कोशिकाएं होती हैं जो चपटे कृमियों जैसे निचले अकशेरुकी जीवों में उत्सर्जक संरचनाओं के रूप में कार्य करती है। फ्लैटवर्म जैसे प्राणियों में उत्सर्जन संरचना के रूप में ज्वाला कोशिकाएं होती हैं, क्योंकि इन जीवों में अंग प्रणाली स्तर का शारीरिक संगठन नहीं होता है। फ्लेम कोशिकाएं गुर्दे की तरह काम करती है, यानी अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि इक्कीस नवंबर दो तेईस को सशस्त्र बल रक्त संचार केंद्र दिल्ली कैंट की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बनकर किसने इतिहास रच दिया है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका कर्नल सुनीता बीएस हो जाएगा। कर्नल सुनीता बीएस ने इक्कीस नवंबर दो तेईस को सशस्त्र बल रक्त संचार केंद्र दिल्ली कैंट की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर बनकर इतिहास रचा और कर्नल सुनीता सेना मेडिकल कोर की अधिकारी है। इससे पहले उन्होंने अरुणाचल प्रदेश में एक रणनीतिक तौर पर अहम फील्ड हॉस्पिटल में कमांडिंग ऑफिसर की भूमिका निभाई थी। अगला आपका पद्म पुरस्कार से संबंधित प्रश्न आया था, तीन चार कथन दिए गए थे, ठीक है। क्या क्या दिया गया था आप लोग बताइएगा। तो पद्म पुरस्कार की बात करते हैं तो इसका ऐलान हर साल गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी के दिन किया जाता है। साल में एक बार दिया जाता है। स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। इसके अलावा पद्म पुरस्कार भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। इसका तीन श्रेणी है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्म श्री। इसके अलावा पद्म भूषण जो है पद्म पुरस्कारों में सबसे ऊपर होता है, याद रखिएगा। अगला है इन कस्टडी उन्नीस सौ चौरासी उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया? तो राइट आंसर आपका अनीता देसाई होगा। अनीता देसाई का उपन्यास इन कस्टडी में भारत के दिल्ली और मीरपुर शहरों का शहरों पर आधारित है। तो मीरपुर ऑप्शन में आपका दिया गया था, ठीक है, इन कस्टडी। इसके अलावा अनीता देसाई के द्वारा दिल्ली में भारत में स्थापित एक उपन्यास है। उन्नीस सौ चौरासी में इस पुस्तक के लिए इन्हें बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। अगला है the Goa and Noamandi iron ore plants कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर आपका झारखंड होगा। Both the Goa and Noamandi iron ore plant are located in the state of Jharkhand. अगला है where was the first steel plant setup in India? तो राइट आंसर आपका जमशेदपुर होगा। The first steel plant in India was setup in the India at the Jamshedpur. It was established by the Jamshedji Nusserwanji Tata in ninety seven and Jamshedpur is the is an industrial city in Jharkhand. और Jamshedpur is the first plant industrial city in India. The city was founded by Jamshedji Tata. City is also called as Tata Nagar, and the construction of the first steel plant was a plant as well as the city officially began in 98. Next question पूछा गया कि धोलावीरा में अधिकांश इमारतें किससे बनी हैं? तो इसका राइट आंसर पत्थर होगा। धोलावीरा में अधिकांश इमारतें पत्थर से बनी हुई हैं। एक महत्वपूर्ण विशेषता है क्योंकि अधिकांश अन्य हड़प्पा स्थल जैसा कि हड़प्पा मोहनजोदाड़ो में इमारतें मुख्य रूप से ईंट से बना हुआ है, ठीक है। अगला है रशीद खान किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार हो जाएगा। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार रशीद खान का जन्म एक जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को उत्तर प्रदेश के बदायूं जिले में हुआ था। वे रामपुर सहसवान घराने से संबंधित हैं। दो हज़ार छह में पद्मश्री संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दो हज़ार बाईस में कला के क्षेत्र में भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण भी इन्हें दिया गया है, ठीक है। अगला है कौन से लोक नृत्य में चेहरा को सजाया जाता है? तो राइट आंसर कथकली होगा। कथकली एक भारतीय नृत्य नाट्य शैली पर आधारित है जो अपने रंगीन मेकअप, विस्तृत वेशभूषा और चेहरे के भाव के लिए जानी जाती है। इसमें विभिन्न रंगों का उपयोग विभिन्न भावनाओं और चरित्र को दर्शाने के लिए किया जाता है, जैसे हरा रंग देवताओं और नायकों जैसे महान चरित्रों को प्रतीक के लिए, लाल रंग की बात करेंगे तो बुराई और राक्षसी चरित्र का प्रतीक के लिए, पीला रंग जो है महिलाएं महिला चरित्र का प्रतीक और पवित्रता और सुंदरता को दर्शाता है, काला रंग अंधकारमय और पापी चरित्र का प्रतीक है। तो कथकली में इन रंगों का उपयोग नृत्य के दौरान भावनाओं और चरित्र को प्रभावी ढंग से प्रस्तुत करने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा फर्स्ट का जो क्वेश्चन है हमने आपके साथ डिस्कस कर लिया है, जो भी दो चार क्वेश्चन छूट गए होंगे उसको हम अभी यहाँ पर देख लेते हैं। बाकी फर्स्ट का वीडियो आपको पड़ा हुआ है तो आप लोग जाकर उसको देखिएगा। ठीक है, यहाँ पर हम लोग समय ज़्यादा बर्बाद करेंगे नहीं। जैसा कि एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था उषा बारले को दो हज़ार तेईस में किस गायन में उनके योगदान के लिए भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया गया, पद्मश्री मिला, तो इसका राइट आंसर इस पंडवानी होगा। पंडवानी जो कि छत्तीसगढ़ का एक पारंपरिक प्रदर्शनकारी लोक कला का रूप है, ठीक है, उसी से संबंधित थी आपके उषा बारले, तो इसका राइट आंसर होगा। दो हज़ार तेईस में उन्हें पंडवानी गायन में उनके योगदान के लिए भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री दिया गया था भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। एक क्वेश्चन पूछा गया कि हाल ही में तेईस अप्रैल को राष्ट्रीय तकनीक अनुसंधान संगठन एन टी आर ओ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? राइट आंसर आपका अरुण सिन्हा होगा। हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय तकनीक अनुसंधान संगठन एन टी आर ओ के रूप में के अध्यक्ष के रूप में अरुण सिन्हा की नियुक्ति की घोषणा की थी। इससे पहले अध्यक्ष का पद तीन से चार महीनों से रिक्त था। आपको बता दें कि एन टी आर ओ तकनीकी संस्था है जिस पर भू स्थानिक और सैटेलाइट तस्वीरों की जिम्मेदारी होती है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसके अलावा पहला मराठी समाचार पत्र दर्पण से संबंधित प्रश्न आपका आया था। तो पहला मराठी समाचार पत्र दर्पण जो है छह जनवरी अठारह सौ बत्तीस को बाल शास्त्री जम्भेकर के द्वारा शुरू किया गया। यह पत्र द्विभाषी पाक्षिक था जो अंग्रेजों अंग्रेजी में द बॉम्बे दर्पण के रूप में प्रकाशित होता था। अठारह सौ चालीस में इसका प्रकाशन बंद हो गया था। अगला है वैदिक भजनों और मंत्रों के संग्रह को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर आपका संहिता होगा। वेदों को हिंदू धर्म का पहला धार्मिक ग्रंथ माना जाता है। वेद का अर्थ ज्ञान होता है। वेद की कुल संख्या चार है। पहला ऋग्वेद, ये सबसे पुराना और महत्वपूर्ण वेद है। इसमें रसायन विज्ञान और चिकित्सा विज्ञान का ज्ञान शामिल है और ऋग्वेद में कुल दस मंडल है। दूसरा है यजुर्वेद, ये आपका दो भागों को में विभक्त है। पहला कृष्ण यजुर्वेद, दूसरा शुक्ल यजुर्वेद में विभाजित है। एकमात्र वेद है जो सभी यज्ञ सूत्रों और हथियारों का ज्ञान समाहित है। तीसरा है सामवेद, ये भारतीय शास्त्रीय संगीत की उत्पत्ति है। चौथा है अथर्ववेद, इसमें आयुर्वेद का ज्ञान है जो जादू और तंत्र भी तंत्र भी है, इसलिए इसे काला वेद के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है,
में तो नेक्स्ट प्रश्न है कि what is used in both alcohol production and bread making in alcohol production. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ईस्ट आपका राइट आंसर होगा। Yeast is used in both alcohol production and bread making in alcohol production. Yeast ferments sugars to produce ethanol and carbon dioxide. In bread making, yeast ferments sugars to produce carbon dioxide which helps the dough rise. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया, सेंसस से तीन प्रश्न पूछा गया था। पहला जो प्रश्न था कि भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार भारत की दस के वृद्धि दर लगभग कितना परसेंट था, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर था वो आपका सत्रह पॉइंट सात परसेंट था, ठीक है। तो एक प्रश्न आपसे ये पूछा गया था कि इसकी वृद्धि दर भारत का कितना था। साक्षरता दर की बात करेंगे तो seventy four point zero four percent. आदर्श वाक्य की बात करेंगे तो हमारी जनगणना हमारा भविष्य था। ग्यारहवीं जनगणना की बात करते हैं, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना की बात करते हैं तो ये पंद्रहवीं जनगणना था। दो चरण में आयोजित हुआ था, गृह सूचीकरण और जनसंख्या की गणना, ठीक है। तो ये एक प्रश्न ये बना। एक प्रश्न आपका केरल का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट पूछा गया था अकॉर्डिंग टू 2011, तो इसका राइट आंसर आपका 4.91% इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी एक प्रश्न और क्या पूछा गया उसके बारे में भी पता नहीं लग पाया है, तो जैसे ही लगेगा हम आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा देंगे। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि अरला अल्ला मर्दवली का संबंध भारत के किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो इसका राइट आंसर आपका भरतनाट्यम होगा। अरला मर्दवली एक प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्यंगना कोरियोग्राफर हैं और भारतीय शास्त्रीय नृत्य रूप भरतनाट्यम में पंडानुलर शैली के अग्रणी प्रतिपादक है। भरतनाट्यम जो कि तमिलनाडु का एक शास्त्रीय नृत्य है, उसी से संबंधित है आपकी अल्ला मर्दवली, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा उन्नीस सौ चौरासी में चेन्नई में the Deep Shikha dance base की स्थापना इन्होंने किया, जहां पर वो भरतनाट्यम सिखाती हैं। और उन्नीस सौ इक्यानवे में वैजयंती माला के बाद अल्लामल बेली भारत सरकार से पद्मश्री सम्मानित होने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की नर्तकी भी बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारत का प्रधानमंत्री क्या होता है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए गए होंगे, उन उन चारों में से एक प्रश्न आपका सही था, लेकिन ऑप्शन क्या दिया गया ये तो मुझे अभी पता नहीं चल पाया है। लेकिन भारत के प्रधानमंत्री की जब हम लोग बात करते हैं तो भारत का प्रधानमंत्री का नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और अन्य मंत्रियों को प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। इसके अलावा भारत का जो प्रधानमंत्री होता है भारत सरकार का प्रमुख होता है, मंत्रिपरिषद के भी प्रमुख होते हैं, कैबिनेट का अध्यक्ष होता है, कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करता है। इसके अलावा भारत के राष्ट्रपति के मुख्य सलाहकार के रूप में भी वो कार्य करते हैं। प्रधानमंत्री भारत के राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंपता है। वह परमाणु कमान प्राधिकरण, नीति आयोग, कैबिनेट की नियुक्ति समिति, परमाणु ऊर्जा विभाग, अंतरिक्ष विभाग, कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के प्रमुख भी होते हैं। वो संघ के मामलों के प्रशासन संबंधित मंत्रिमंडल के सभी फैसलों को संप्रेषित करते हैं और राष्ट्रपति के लिए कानून का प्रस्ताव करता है और इसलिए राष्ट्रपति और कैबिनेट के बीच कड़ी के रूप में भी प्रधानमंत्री कार्य करते हैं। प्रधानमंत्री की मृत्यु या इस्तीफा स्वतः ही मंत्रिपरिषद के विघटन की ओर ले जाता है, इस बात को भी याद रखिएगा। अगला है कि तमिल एम ए चिदम्बरम स्टेडियम जो है आपका कहाँ पर स्थित है, तो इसका राइट आंसर आपका तमिलनाडु के चेन्नई में राइट आंसर होगा। M A Chidambaram stadium Tamil Nadu के चेन्नई शहर में स्थित एक क्रिकेट मैदान है, इसे चेपॉक के नाम से भी जाना जाता है।
और ये IPL team Chennai super king के किंग का घरेलू मैदान भी है। अगला है बथुकुम्बा त्यौहार भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो राइट आंसर आपका तेलंगाना होगा। बथुकुम्बा जो है आपका फूलों का त्यौहार यानी कहें तो पुष्पों का त्यौहार है, जो मुख्य रूप से तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों के द्वारा मनाया जाता है। दुर्गा नवरात्रि के दौरान नौ दिनों तक बथुकुम्बा मनाया जाता है और बथुकुम्बा शब्द का अर्थ होता है देवी के, देवी का जीवन में आना। इसके अलावा यह त्यौहार तेलंगाना के लोगों की संस्कृति और पहचान की प्रतिनिधित्व करता है और इसे इसमें महागौरी की पूजा की जाती है। जीवनदात्री गौरी देवी नारीत्व का संरक्षक देवी के रूप में इन्हें कहा जाता है। अगला है काल बैसाखी को किस राज्य में बारदोई शिला के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो बारदोई शिला के नाम से असम में जाना जाता है। ठीक है, काल बैसाखी आपका बंगाल यानी पश्चिम बंगाल का एक तूफानी तूफानी हवा है और काल बैसाखी एक भाग्यशाली घटना को संदर्भित करता है जो बंगाली महीने में बैसाख में होता है। नॉर्वेस्टर शब्द का इस्तेमाल आमतौर पर अंग्रेजी अखबारों में किया जाता है क्योंकि यह तूफान उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर यात्रा करते हैं और असम में इस घटना को बारदोई शिला के रूप में जाना जाता है, जो बोडो शब्द बारदोई सिखला से लिया गया है, जिसमें बार का मतलब हवा और दोई का मतलब पानी और सिखवा का मतलब लड़ लड़की होता है, जो प्रकृति हवा बारिश की देवी का प्रतिनिधित्व करता है और असमिया महीने में बोहाग या बैसाखों की शुरुआत का भी प्रतीक है। अगला है which of the following articles of the constitution of India deals with the organisation of agriculture and animal husbandry. तो इसका राइट आंसर आर्टिकल 48 होगा। आर्टिकल 48 की बात करते हैं तो इसमें कृषि पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक आधार पर व्यवस्थित करने का प्रावधान है। अगला है भारत ने पहली बार वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी कब किया था? तो इसका राइट आंसर 1978 होगा। भारत ने पहली बार महिला विश्व कप की मेजबानी साल 1978 में की थी। ये टूर्नामेंट 1 से 13 जनवरी 1978 के बीच आयोजित किया गया था। इस टूर्नामेंट में ऑस्ट्रेलिया विजेता रहा था, इंग्लैंड उप विजेता रहा था और भारत की महिला टीम ने पहली बार क्रिकेट विश्व कप में भाग लिया था इसी साल 1978 में ही। अगला है इम द बिंग हुम बिग हुम को उपन्यास के लेखक कौन है? तो राइट आंसर आपका जेरी पिंटो होगा। M the Bing M the M and the Bing Hum अंग्रेजी भाषा का विख्यात साहित्यकार जेरी पिंटो के द्वारा है, जो कि रचित उपन्यास है और इसके लिए इन्हें दो हज़ार सोलह में अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित है, जो कि आपका किया गया था। ठीक है, तो ये प्रश्न आपके एग्जाम में आया था।